एक विक्सित भारत, एक आत्म निर्भर भारत के लिए पून रूप से सुनिश्चित किया गया है। प्रदान मंत्री जी की जो सोच है कि अमरित काल से शताब्दी काल का सफर है भारत का निश्चित रूप से एक विक्सित भारत का रूप धारण करे वो इस बजट का मुख्य अंश है हर एक शेत्र चाहे वो क्रिशी हो ग्रामीन विकास हो अधो सनरचना हो सिचाई हो शिक्षा हो स्वास्त हो और भविश्य के भी जो रिफॉर्म्स हमें लाने है इन सभी चीजों को मद्दे नजर रखते हुए बजट का पूर्ण रूप धारण हुआ है मैं बधाई देना चाहता हूँ वितमंत्री जी को प्रधानमंत्री जी की नित्यत में भारत एक स्विकास के पत पे चलेगा है यह शेयर बज़ार में देखेंगे कि पिछले साल से आज तक बीस हजार पॉइंट्स उपर बज़ार चला गया है हमारी आर्थिक विकास आठ दिशंबर दो प्रतिशत तक पहुँची है जो विश्व में एक रेकॉर्ड धारण किया है भारत की विकास और प्रगती जहां एक तरफ आर्थिक विकास बढ़ रही है वहां महिंगाई पूरे विश्व से सबसे कम है हर एक शेत्र में अधोसन रचना में बड़ोतरी हो रही है कैपिटल एक्सपेंडिचर में 9.5 लाक करोड पिछले वर्ष था 11.11 लाक करोड इस वर्ष का आकलन है हमारी एक कैपिटल एक्सपेंडिचर इंवेस्मेंट ओरियंटिड एकॉनमी आज बन रही है जो एक शुप संकेत है बहुत बहुत दन्यवाद है